Hello everyone, welcome back to the channel. बहुत सारे लोगों को इस समय डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस मिल रहा है सेक्शन 139 सबसेक्शन 9 में, और इस नोटिस का रिप्लाई करने के लिए आपको 15 डेज का टाइम दिया जाएगा। ये नोटिस आपको किस सिचुएशन में मिलता है जबकि आपकी ITR form जो आपने फाइल की है वो आपके 26 एएस या फिर आपके एआईएस के साथ मैच नहीं कर रही है, तब ये नोटिस आपको मिलता है। आपके फॉर्म 26 एएस या फिर एआईएस में जो भी आपकी इनकम्स दिख रही हैं वो अगर ज़्यादा हैं लेकिन आपने ITR form में कम इनकम दिखाई हुई है, तब आपको ये डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस मिलता है। इसमें ये कहा जाता है कि जो भी TDS आपके 26 एएस में रिफ्लेक्ट हो रहा है लेकिन उसके अगेंस्ट में जो इनकम है वो आपने अपने ITR form में नहीं दिखाई है, तो हम उस TDS को कंसिडर नहीं करेंगे। इस नोटिस के अंदर यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड पर रीज़न दिए जाते हैं कि आपको ये नोटिस क्यों इशू किया जा रहा है, और राइट हैंड साइड पर आपको मिलता है इसका रेजोल्यूशन कि आपको करना क्या है। तो यहाँ पर रेजोल्यूशन में कहा गया है कि अगर आपको डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस मिल गया है तो आपको अपनी करेक्टेड रिटर्न फाइल करनी है, जिसमें कि आपको इनकम्स डिस्क्लोज करनी है एज पर फॉर्म 26 एएस। अगर आपने with in the time limit इसका रिप्लाई फाइल नहीं किया तो क्या होगा, उसके लिए भी यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है, if the defect is not corrected within the time allowed, return will be processed and the credit for TDS will be allowed proportionately. मतलब आपका रिटर्न तो प्रोसेस हो जाएगा, रिटर्न इनवैलिड नहीं होगा, लेकिन जो भी इनकम आपने नहीं दिखाई है लेकिन उसका TDS क्लेम कर लिया है, उस TDS को यहाँ पर कंसिडर नहीं किया जाएगा और TDS यहाँ पर प्रपोर्शनेटली ही अलाउड किया जाएगा। मतलब आपका रिफंड कम आएगा या फिर हो सकता है कि आपका टैक्स पेबल भी यहाँ पर बन जाए। तो यहाँ पर इन्होंने ये क्लैरिफाई कर दिया है कि रिटर्न आपकी प्रोसेसिंग में नहीं रुकेगी। अगर आप 15 डेज का टाइम एक्सीड हो जाता है और आप रिप्लाई फाइल नहीं करते हैं तो रिटर्न तो आपकी प्रोसेस हो जाएगी, लेकिन जो भी एक्सेस TDS आपने क्लेम कर लिया या जो आपने रिफंड एक्सेस क्लेम कर लिया है वो अलाउड नहीं होगा और उसके बिना आपका ITR प्रोसेस कर दिया जाएगा। डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस अगर आपको मिला है तो उसका रिप्लाई कैसे फाइल करना है, चलिए आइए देखते हैं। ऑनलाइन साइट पर चलते हैं। सबसे पहले अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद हमें पेंडिंग एक्शंस में जाना है। यहाँ पर हमें मिलेगा ई प्रोसीडिंग्स। ई प्रोसीडिंग्स पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से यहाँ पर आ जाता है डिफेक्टिव नोटिस अंडर सेक्शन 139(9। यहाँ पर व्यू नोटिस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आता है हमारे पास सबमिट रिस्पॉन्स का ऑप्शन, यहाँ पर हमें ओपन करना है। अब इसमें यहाँ पर ऊपर आपको एरर कोड मिलता है। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है कि आप अग्री कर सकते हैं या फिर डिसअग्री कर सकते हैं डिफेक्ट के साथ। तो अगर आप यहाँ पर अग्री करते हैं कि हाँ ये डिफेक्ट सही है, हमने अपनी इनकम गलत दिखाई हुई है, 26 एएस के अकॉर्डिंग नहीं दिखाई है, तो आप अग्री पर यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके पास ऑफलाइन यूटिलिटी का ऑप्शन आता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है।
इसके बाद आपसे बोलेगा कि आपको अपनी j.son फाइल को अटैच करना है, तो आपको यहाँ पर j.son फाइल को फिलअप करके उसे अटैच करना होगा, जिसमें कि आप करेक्टेड रिटर्न फाइल करेंगे। यहाँ पर आपको फिर से पूरा रिटर्न फाइल करना है, जो आपसे मिस्टेक हो गई है उसको रेक्टिफाई भी करना है रिटर्न के अंदर। उसके बाद आपको j.son फाइल बनाकर यहाँ पर अटैच करना है। वो हम आगे आपको अभी बताएंगे कि किस तरह से ये फाइल आपको डाउनलोड करनी है और कैसे इसे यहाँ पर अटैच करना है। इसके पहले हम डिसअग्री का ऑप्शन भी देख लेते हैं। डिसअग्री पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे रीजंस पूछेगा कि क्यों आप डिसअग्री कर रहे हैं। डिसअग्री का मतलब है कि आप ये कह रहे हैं कि आपने अपना रिटर्न सही फाइल किया है, 26 AS के अकॉर्डिंग ही फाइल किया है, लेकिन ये नोटिस आपको गलती से भेज दिया गया है। उस केस में यहाँ पर आप डिसअग्री पर क्लिक करके यहाँ पर रीजंस देंगे और यहाँ पर बॉक्स में क्लिक करना है आपको। यहाँ बॉक्स में क्या लिखा हुआ है कि एक बार आपने ये रिस्पॉन्स सबमिट कर दिया, उसके बाद आप इसको मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर रीजंस देंगे, बॉक्स में क्लिक करेंगे और यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर एक चीज़ आपको और नोट करनी है कि अभी ITR को रिवाइज करने की डेट एंड नहीं हुई है। ITR रिवाइज की डेट है 31 दिसंबर 2022। तो अगर आपका ये वाला ITR प्रोसेस हो जाता है, आपका रिफंड कम आता है या आपका TDS कंसिडर नहीं किया जाता है, तो उस केस में आप अपनी ITR को रिवाइज कर सकते हैं। 31 दिसंबर तक का टाइम है, आप कितनी भी बार अपनी ITR को रिवाइज कर सकते हैं। डिसअग्री का ऑप्शन हमने यहाँ पर देख लिया। अब हम चलते हैं कि किस तरह से हमें j.son फाइल को यहाँ पर अपलोड करना है। उसके लिए हम इनकम टैक्स साइट के होम पेज पर जाएंगे, जहाँ से हम इसकी स्कीम को डाउनलोड करेंगे। उसके पहले एक और चीज़ आपको बता देते हैं जो कि आपको आगे जाके ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले अपने j.son डेटा को डाउनलोड कर लेना है, जिससे कि हमें फिर से अपनी सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशंस को फिलअप ना करना पड़े और हम जस्ट डेटा को अपलोड कर दें तो हमारी फाइल कंप्लीट हो जाए। तो j.son डेटा को हम कैसे डाउनलोड करेंगे, उसके लिए हम ई फाइल में जाएंगे, इनकम टैक्स रिटर्न्स, यहाँ पे व्यू फाइल रिटर्न्स। अब जिस वाले भी असेसमेंट ईयर के लिए हम ये डिफेक्टिव रिटर्न का रिप्लाई फाइल कर रहे हैं, वहाँ पर हमें ये मिलता है डाउनलोड j.son फाइल। यहाँ पर हम क्लिक करके j.son फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड होने के बाद ये डाउनलोड सेक्शन में ही जाएगी। अगर किसी और सेक्शन में जा रही है तो उसको आप नोट कर लीजिएगा, नहीं तो आपको बाद में परेशानी आएगी कि ये कहाँ पर डाउनलोड हो गई। इसके बाद हम इनकम टैक्स के होम पेज पर चलते हैं। यहाँ पर हम डाउनलोड सेक्शन में जाएंगे। असेसमेंट ईयर 22-23 यहाँ पर पहले से सिलेक्टेड है। इसके बाद हमें कॉमन ऑफलाइन यूटिलिटी में जाना है। यहाँ पर यूटिलिटी हमें दिख रही है जो कि अपडेट हुई है 24 अगस्त 2022 को। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये नीचे डाउनलोड हो जाएगी। ये जिप फॉर्म में डाउनलोड हो गई है, इसे ओपन करेंगे। अब ये यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन हमें दिख रहा है, इस पर हमें डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। तो ये एक्सट्रैक्ट हो गई है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद ये ओपन होगी। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, 1-2 मिनट का आपको वेट करना है यहाँ पर।
इस तरह से यहाँ पर ये ऑफलाइन यूटिलिटी ओपन हो गई है और इसका वर्जन है 1.1.15। ये वर्जन यहाँ पर चेंज हुआ है, पहले इसका वर्जन अलग था। जब ये शुरुआत में फर्स्ट अप्रैल को ये यूटिलिटी लाई गई थी उस समय वर्जन चेंज था, 1.1.1 था, अब ये 0.15 हो गया है। यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और ये यूटिलिटी ऑफलाइन भी चलती है। अगर आप यहाँ से अपना इंटरनेट ऑफ कर देंगे तब भी इस यूटिलिटी से आप अपना ITR फाइल कर सकते हैं, लेकिन जब आप अपलोड करेंगे उस टाइम पर आपको इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी। अब आपको यहाँ फाइल रिटर्न्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, download prefill data, import prefill data. तो अगर आप डाउनलोड प्रीफिल डेटा पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे, यहाँ पर पैन देंगे और असेसमेंट ईयर देंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपको अपना लॉगिन पासवर्ड देना है और उसके बाद आपको अपनी ITR को सेम वैसे ही फाइल करना है जैसे कि आपने अपनी ओरिजिनल ITR को फाइल किया था। लॉगिन पासवर्ड देते समय आपका इंटरनेट कनेक्टेड होना चाहिए। इस वाले मेथड से करेंगे तो यहाँ पर आपको डेटा प्रीफिल्ड नहीं मिलेगा, सारे अमाउंट्स फिलअप करने होंगे। लेकिन अगर आप दूसरे केस पर चलते हैं, बैक करेंगे, अगर यहाँ पर क्लिक करते हैं इंपोर्ट प्रीफिल्ड डेटा और इसके बाद अगर हम कंटिन्यू करते हैं, यहाँ पर पैन और असेसमेंट मांगेगा। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर आता है इंपोर्ट प्रीफिल डेटा। तो जो भी हमने अभी j.son फाइल डाउनलोड की थी इनकम टैक्स साइट से, वो फाइल हम यहाँ पर अटैच करके प्रोसीड करेंगे तो हमारा सारा डेटा यहाँ पर प्रीफिल्ड हो जाएगा। जो भी हमने इनकम्स अपने ITR में दिखाई थी या जो भी डिडक्शंस हमने अपने ITR में दिखाए थे वो सब कुछ यहाँ पर प्रीफिल्ड हो जाएगा। इवन आपका TDS भी प्रीफिल्ड हो जाएगा और आपको सिर्फ इनकम को करेक्ट करना है, जो आपने इनकम नहीं दिखाई है अपने ITR में उसे करेक्ट करना है, अपने TDS को करेक्ट करना है। एज पर फॉर्म 26AS आपको अपने ITR को फाइल करना है। सारी चीज़ें करेक्टेड हो जाने के बाद आप डेटा को j.son फाइल में कन्वर्ट कर लेना है और j.son फाइल को आपको अपलोड कर देना है। अपलोड कहाँ पर करेंगे? अपलोड करने के लिए आप फिर से अपने इनकम टैक्स साइट पर आएंगे। यहाँ पर आपको डिफेक्टिव रिटर्न नोटिस के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको मिलता है do you agree with defect, यहाँ पर अग्री पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद ऑफलाइन यूटिलिटी, इसके बाद यहाँ पर अटैच फाइल का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर भी आपने अपनी j.son फाइल को डाउनलोड करके रखा हुआ है सिस्टम के अंदर, वहाँ से आप इसे अटैच करके सबमिट कर देंगे। ऑफलाइन यूटिलिटी में रिप्लाई करते टाइम पर आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तो आपको फाइलिंग सेक्शन का ध्यान रखना है। फाइलिंग सेक्शन यहाँ पर 139, 1, 4 या 5 कोई भी नहीं जाएगा। आप ये डिफेक्टिव रिटर्न नोटिस का रिप्लाई फाइल कर रहे हैं, इसलिए आप सेक्शन 139(9 को सेलेक्ट करेंगे। और दूसरी चीज़, आपसे ITR form के अंदर डिन नंबर पूछा जाएगा। डिन नंबर आपको कहाँ से मिलेगा? डिन नंबर आपको यहीं से मिल जाएगा। ई प्रोसीडिंग्स में जाकर देखेंगे तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर मिलता है। इस नंबर को आपको यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर देना है। तो बस फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। होप की वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। फिर भी कोई क्वेरीज हो तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछेगा। साथ ही अगर आप डिफेक्टिव रिटर्न नोटिस के लिए हमारी पेड सर्विसेज चाहते हैं तो उसके लिए आपको व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you so much for watching this video. Stay safe and healthy. Bye bye.